हेलो नमस्कार welcome to World Knowledge Time. तो नया आज के टाइम में india भी कूद चुका है ग्लोबलिंग जो Oil price की वॉर चल रही है उसमें, जहां पर एक तरफ है America, india और साथ ही पाकिस्तान, china, ये सब मिलके लड़ रहे हैं उन देशों के खिलाफ जिसमें आता है रूस, यूएई, सऊदी अरेबिया, जो कि आज के टाइम में प्राइस को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा रखा है ऑयल के। इस बारे में हम फुल्ली डिटेली बात करेंगे। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।
तो
नया ग्लोबली india भी एंटर कर चुका है इस ग्लोबली ऑयल वॉर के अंदर, जहां पर यूएसए, china एंड india एक साथ हैं और दूसरी तरफ है रूस, यूएई और साथ ही जितने भी opec ये ऑयल वाले देश हैं वो सब। अब ये जो युद्ध है वो इस चीज़ को कि कैसे जो प्राइस है वो कम किए जा सकते हैं ऑयल के, क्योंकि आज के टाइम में अगर देखा जाए तो जो ऑयल के प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा के रखे हुए हैं opec देशों ने, जो कि तेल बेचते हैं। इन्हीं की वजह से आज के टाइम में हाई रेट हमें भी तेल खरीदना पड़ रहा है। अब देखा जाए तो russia भी इस चीज़ के अंदर शामिल है, इसमें भी russia का भी एक एग्रीमेंट है जिससे कि वो जब चाहे तेल के प्राइस को अनफॉर्चुनेटली एक गलत तरीके से बढ़ा सकते हैं, जिसके हिसाब से अगर देखा जाए तो उन लोगों ने आज के टाइम में जो सप्लाई है वो काफ़ी कम कर दी है, जिसके कारण ऑयल के प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं। फाइनली भारत सरकार ने ले लिया है फैसला, जिसके तहत जो भारत के पास ऑयल रिजर्व है उसमें से हम निकाल के 5 मिलियन बैरल तेल को रिलीज़ कर देंगे अपनी मार्केट में, जिससे होगा क्या कि जो मार्केट में ऑयल के प्राइस है वो काफ़ी कम होंगे फ्यूचर में। पर देखा जाए तो ये जो रिज़र्व बना के रखे जाते हैं वो रखे जाते हैं वॉर के टाइम के लिए, या तो किसी देश के अंदर कोई वॉर छिड़ जाए तब उसको रिज़र्व को वो काम में लेता है, या फिर कभी अगर किसी opec देश में आपस में कुछ मतभेद हो जाए, कोई किसी कारण से तेल की सप्लाई ना हो पाए, तो उसके लिए जो तेल है रिजर्व में लगाया जाता है ताकि देश बिल्कुल भी ठप ना हो।
और जो तेल का
रिजर्व रखा जाता है वो रखा जाता है कम से कम दो से लेकर तीन महीने तक का। अगर कल को देश में कोई आपातकालीन स्थिति होती है तो उस वक्त में तेल नहीं मिल पाता, तो दो से लेकर तीन महीने तक के रिजर्व से हम काम चला सकते हैं, हमें तेल खरीदने की किसी से भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसी चीज़ को अब india की जो सरकार है इसे रिजर्व को, जो ऑयल रिजर्व है उसको करने वाली है रिलीज।
आप
में से काफ़ी लोग सोच रहे होंगे कि हमारे पास ऑलमोस्ट कितना रिजर्व है, जो तेल का है वो कितना रिजर्व है। तो मैं आपको बता दूं हमारे पास है 36.92 मिलियन बैरल का रिजर्व, और इस वक्त हमने जो रिलीज़ किया है वो किया है 5 मिलियन बैरल के आसपास का जो तेल क्रूड ऑयल बोला जाता है उसे रिलीज़ कर दिया है अपनी मार्केट के लिए, जो कि काफ़ी होगा आज से कम से कम 10 दिन तक चलाने के लिए, जिससे कि इंटरनेशनली कुछ तो प्राइस कम होंगी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ भारत ही अपना क्रूड ऑयल रिलीज़ कर रहा है मार्केट में, बल्कि यहाँ पे China, Pakistan, USA, Japan, Korea और साथ ही ब्रिटेन, द ग्रेट ब्रिटेन भी इस जंग में कूद चुका है, जो कि चाहता है कि आज के टाइम में रूस साथ ही जो जितने भी तेल बेचने वाले देश हैं, सऊदी अरेबिया, यूएई।
इन सब के ऊपर प्रेशर लाया जाए और तेल की प्राइस कम कराई जाए।
आप
में से कई सारे लोगों का ये सवाल होगा कि भाई ये America हमारे साथ क्यों आ रहा है? America तो आज से कुछ वक्त पहले ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री था, वो तो ऑयल बेचता था, ऑयल निकालता था अपने देश में, उसे यूज़ करता था।
तो
अब ऐसा क्या हुआ कि America ऑयल को परचेज करने लगा? तो मैं बता दूं इसके पीछे है सबसे बड़ा कारण जो बाइडन, जिन्होंने आज से कुछ वक्त पहले ये कहा था कि अब हम अपने देश के अंदर तेल कम निकालेंगे ताकि जो ग्रीन एनर्जी को है ज़्यादा सपोर्ट कर सके। आज के टाइम में अगर देखा जाए तो America जो 100 परसेंट तेल निकालता था उसके बजाय आज के टाइम में निकालता है 60 परसेंट के आसपास, और जो 40 परसेंट है वो निकालता नहीं बल्कि वो परचेज करता है सऊदी अरेबिया जैसे देशों से, जिससे कि आज के टाइम में America को भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है और America इसी वजह से इस लड़ाई में कूद रहा है। साथ ही मैं आपको बता दूं यूएसए भी अपना जो क्रूड ऑयल का रिजर्व है उसमें से रिलीज़ करने वाला है 50 मिलियन बैरल तेल, जो कि काफ़ी बड़ी मात्रा है। india कर रहा है 5 मिलियन और यूएसए कर रहा है 50 मिलियन, यानी कि 10 गुना ज़्यादा भारत से। जो कि एक बात मैं बता दूं, इससे 100 परसेंट असर पड़ेगा तेल के रेटों पर, यहाँ तक कि जो तेल के प्राइस है वो 100 परसेंट कम ज़रूर होंगे।
अभी
अभी आप में से काफ़ी लोग सोच रहे होंगे कि यार एक तरफ india, china, पाकिस्तान, यहाँ तक कि यूएसए, और दूसरी तरफ russia, सऊदी अरेबिया और जितने भी opec देश हैं ऑयल प्रोड्यूसिंग, ये सब कैसे हो गया, इतनी बेकार फीलिंग आ रही है, ये सब कुछ कैसे हो गया? तो मैं आपको बता दूं इसके पीछे है सीधा सीधा इकोनॉमिक इंटरेस्ट।
आज।
आज के टाइम में हर देश सबसे पहले अपने हित देखता है, अपने इंटरेस्ट देखता है और उसी हिसाब से अपने फ्रेंड्स और दुश्मन को बदलता रहता है, जो कि अगर देखा जाए तो वर्ल्ड इकोनॉमिक्स के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी भी है। No permanent friend, no permanent enemy. तो खैर अब आप लोगों का इस बारे में क्या मानना है, कौन से जो कंट्रीज़ हैं वो जीतेंगी, क्या ऑयल के प्राइस कम हो पाएंगे या फिर जो अब तक का दबदबा चल रहा है यू रूस का, सऊदी अरेबिया का, इन सब देशों का जो दबदबा चल रहा है वो लगातार ऐसे ही चलता रहेगा, या फिर इस बार तो शायद से इतने सारे देश इकट्ठा हुए हैं कुछ ना कुछ बड़ा होकर रहेगा। तो प्लीज़ कमेंट करें, ज़रूर अपनी राय मुझे बताइएगा, मैं ज़रूर पढ़ूंगा। और thank you so much for watching this video. मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.